हे गाइस, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Krazy Cravings में। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही healthy recipe जो कि हम breakfast में बना सकते हैं और आप इसको इवनिंग स्नैक में या बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये है oats omelette. तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी वर्जन है क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी वेजीज भी यूज़ किए हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले हम लेंगे एक बोल और इसमें हमें एग फोड़ने हैं। मैं यहाँ पे तीन eggs यूज़ कर रही हूँ। वो तो eggs की क्वांटिटी आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कम बना रहे हैं तो दो एग लीजिए, एक एग लीजिए, या ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैं तो तीन eggs का बना रही हूँ, तो मैंने तीन अंडे इसके अंदर डाल दिए फोड़ फोड़ के। और उसके बाद क्या करना है, हमें एग को क्या करते हैं, विस्क करना है अच्छे से। एक विस्क कर लूँगी मैं और उसके बाद ना इन तीनों को अच्छे से कर लूँगी मैं। मेरे को ना अंडे फोड़ते समय ऐसा लगता है कि उसका एक भी ड्रॉप वेस्ट ना जाए, तो मैं झाड़ लेती हूँ अच्छे से। और यहाँ पे हम उसको विस्क कर लेंगे, अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए जो अंडे का जो हमारा घोल है ना, बिल्कुल क्रीमी सा हो गया है। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप oats. तीन अंडे लिए थे तो उसके लिए आधा कप oats काफ़ी है। oats भी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको oats कम पसंद है तो थोड़े से oats की क्वांटिटी आप कम कर दीजिए। और जैसे ही oats पे जो अंडे की कोटिंग हो जाए तो हम इसमें डालेंगे मनपसंद वेजीज़। आप कोई सी भी वेजीज़ डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे डाला है प्याज, शिमला मिर्च और गाजर। ये मैंने डाली है, बहुत फाइन चॉप कर लिया था। और उसके बाद हम इसके अंदर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसके अंदर हरा धनिया या कॉर्न्स या मशरूम्स या जो भी आप यूज़ करना चाहें आप इसके अंदर डाल सकते हैं। और उसके बाद डालेंगे इसमें नमक और चिली फ्लेक्स। ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं, बट मेरे पास ग्रीन चिली अवेलेबल नहीं थी तो मैंने चिली फ्लेक्स डाला है। और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि बैटर जो है वो थोड़ा सा थिक हो गया है, तो यहाँ पे मैं डालूंगी एक से डेढ़ चम्मच के करीब मिल्क। अगर आपको लगता है कि बैटर आपका थिक है ना तो आप मिल्क ही डालिए, उसके अंदर पानी मत डालिए। और जो बैटर हमारा रेडी है। और अब हमने क्या किया है कि एक पैन लिया है और उसके ऊपर ना हम घी लगा देंगे, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो मीडियम से लो फ्लेम पे हम उस बैटर को इसके अंदर डाल देंगे। मैंने तो यहाँ पे सारा एक साथ डाल दिया है, लेकिन आप इसको पोर्शंस में भी डिवाइड करके छोटे-छोटे ऑमलेट्स भी बना सकते हैं, जितना भी बड़ा आपको चाहिए। और बस अच्छे से फैला लीजिए। अगर वेजीज एक साइड में हो जाए तो आप उसको स्पून से या विस्कर से अच्छे से फैला के उसे हम स्लो फ्लेम पे अब पकाएंगे तब तक जब तक कि ऊपर से वो अच्छे से कुक, कुक ना हो जाए। अब देखिए जो बैटर है ना वो हमारा बिल्कुल ऑमलेट का शेप ले चुका है, अच्छे से कुक हो गया है, ऊपर से हल्की सी ड्राइनेस आ गई है, तो हम इसे पलट लेंगे। तो गाइज़ मुझे ना थोड़ी सी दिक्कत हो रही है यहाँ पे, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि शायद मैंने ज़्यादा बैटर डाल दिया और मैंने इसको जब फ्लिप किया ना तो इसमें बीच से क्रैक आ गई। लेकिन आप इसको छोटे-छोटे पीसेस में बनाइए, बिल्कुल अच्छा बनेगा। और दोनों साइड से हमें इसे अच्छे से कुक करके पकाना है, कुक करना है सॉरी। और देखिए फ्लिप करिए, इसको प्लेट में निकालिए और ये आपका बहुत ही यमी Oats Omelette बन के रेडी है। आप इसकी क्रैक पे मत जाइए, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही यूनिक रेसिपी है। तो होप गाइज़ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बने रहिए मेरे साथ ऐसी इंटरेस्टिंग एंड ईजी रेसिपीज़ के लिए हर रोज़। Till then thank you for watching.